नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे taxone o forte dry syrup के बारे में। Taxone o forte brand name है, इसका कंपोजिशन cefixime है। इसके प्रत्येक पाँच एम एल में cefixime सौ एम जी पाया जाता है। इस सिरप को मेपरा लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है, जो 25 एम एल के स्टेराइल वाटर के साथ कॉम्बी पैक के रूप में अस्सी रुपया के कीमत पर किसी भी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाता है। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे taxone o forte dry syrup का उपयोग कौन-कौन सी बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है, इसका उपयोग कितनी मात्रा में तथा कितने दिन तक किया जाता है, taxone o forte dry syrup का उपयोग करने के बाद बच्चे को क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है, क्या-क्या परेशानियां हो सकता है, इन सारी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, taxone o forte dry syrup का उपयोग बच्चों में होने वाला कई प्रकार के गंभीर बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसका कंपोजिशन cefixime यह सिफेलोस्पोरिन्स नामक दवाओं के समूहों से संबंधित है। cefixime एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। यह ग्राम निगेटिव तथा ग्राम पॉजिटिव दोनों बैक्टीरिया पर काफ़ी प्रभावकारी है। इस सिरप का उपयोग बच्चों में होने वाला सामान्य सर्दी जुकाम के साथ बुखार को ठीक करने के लिए किया जाता है। बच्चों में गंभीर समस्या न्यूमोनिया में जब किसी बच्चे को काफ़ी सर्दी खांसी के साथ आक्रामक बुखार आ जाता है, कफ के अधिकता के कारण पसलियाँ काफ़ी तेज़ी से चलने लगता है, बच्चे के सर तथा छाती में दर्द करते रहता है, जिससे बच्चा बेचैन हो जाता है, बच्चा रोता रहता है, तब डॉक्टर एंटीपायरेटिक दवा, बुखार के दवा के साथ और अन्य उपयोगी दवा के साथ taxone o forte dry syrup का उपयोग करवाते हैं। यूटीआई यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में जब किसी बच्चे को कम मात्रा में बार बार पेशाब आता है, पेशाब करते समय दर्द और जलन होते रहता है, जिससे बच्चा रोता रहता है, तब डॉक्टर अन्य उपयोगी दवा के साथ यूटीआई इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए एंटीबायोटिक के तौर पर taxone o forte dry syrup का उपयोग करवाते हैं। स्किन इन्फेक्शन में जब किसी बच्चे को धूल मिट्टी या किसी एलर्जी पैदा करने वाले वस्तु के शरीर से संपर्क होता है तो उनके चेहरे पे लाल लाल चकत्ता हो जाता है, जिसमें काफ़ी दर्द और जलन होते रहता है। इस समस्या को ठीक करने के लिए भी अन्य उपयोगी दवा के साथ किसी अच्छे एंटी एलर्जिक दवा के साथ एंटीबायोटिक के तौर पर taxone o forte dry syrup का उपयोग करवाया जाता है। एलर्जिक राइनाइटिस में जब किसी बच्चे को बार बार सर्दी जुकाम होते रहता है, नाक से पानी बहते रहता है, आंखें लाल हो जाता है, आंख से भी पानी बहते रहता है, तब डॉक्टर किसी एंटी एलर्जिक दवा के साथ एंटीबायोटिक के तौर पर taxone o forte dry syrup का उपयोग करवाते हैं। ईयर इन्फेक्शन में जब किसी बच्चे को कान में पानी चले जाने से या कान में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाने से कान बहने लगता है या कान में घाव हो जाता है, जिस वजह से काफ़ी दर्द करते रहता है, इस समस्या को ठीक करने के लिए भी taxone o forte dry syrup का उपयोग करवाया जाता है।
आँख के संक्रमण में जब किसी बच्चे को आँख में चोट लग जाने से या आँख में बैक्टीरियल संक्रमण हो जाने से आँख से गाढ़ा स्राव बहते रहता है, आंखें लाल हो जाता है, आँख में काफ़ी दर्द करते रहता है, तब डॉक्टर आँख के ड्रॉप और दर्द के दवा के साथ एंटीबायोटिक के तौर पर taxone o forte dry syrup का उपयोग करवाते हैं। इस सिरप का उपयोग बोन इन्फेक्शन में, ब्लड इन्फेक्शन में, जलने से उत्पन्न घाव तथा किसी प्रकार के ऑपरेशन के बाद होने वाले संक्रमण को ख़त्म करने के लिए, घाव को जल्दी ठीक करने के लिए भी किया जाता है। अब जानेंगे taxone o forte dry syrup के डोजेज के बारे में, इस सिरप को उपयोग कैसे करना चाहिए, इसे कैसे पिलाना चाहिए। तो दोस्तों, cefixime को आठ M G पर के जी पर डे एक टाइम दिया जाता है तथा चार M G पर के जी पर डे सुबह शाम दिया जा सकता है। अब जानेंगे taxone o forte dry syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इस सिरप को पिलाने के बाद क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है। तो दोस्तों, इस सिरप को पिलाने के बाद बच्चे को उल्टी हो सकता है, दस्त लग सकता है, एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है। अगर इनमें से किसी भी प्रकार का दुष्प्रभाव दिखे तो दवा पिलाना बंद कर दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिलें और उनके द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करें। दोस्तों, taxone o forte dry syrup के बारे में अन्य किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए कमेंट कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।